महान कोसल राज्य पे रगवंशी राजा दशरत का शासन था महो टेजस्वी राजा दशरत अपनी तीन राणियों के साथ राजधानी आयोध्या में रहते थे हर सुख था उनके जीवन में संतान सुख के अतरित विधाता ने उन्हें संतान सुख से वंचित कर रखा था इसके लिए उनके राजगुरु आचारे वशिष्ठ ने पुत्रेष्टी यग्य की सलाह दी पुत्रेष्टी यग्य के बाद राजा दश्रप को चार बेटों का सुख मिला कौशल्या के राम, कैकेई के भारत और सुमित्रा के लक्षमर कथा शत्रुग्न हुए समय बीतने के साथ श्री राम का शौर्य और रीर्ता चारों और प्रसिद्ध हो गई इतनी प्रसिद्ध कि महर्ष विश्वमित्र ने भी अपने यग्य को राक्षसी ताड़का के हाथों से बचाने के लिए राजा दश्रत से श्री राम को ही मागा किsel करते हैных वार दुप सुव कि इतने के लिएक गजने के लिएक है राम के लिए कि राम कि सुया। कि राम कि राम कि रादा़ कि लिएक राम कि भी utilized इसके बाद श्री राम और लक्षपन को महर्ष विश्वामित्र अपने साथ विथिला लेगा जहां राजा जनक में अपनी पुत्री सीता के स्वयमवर का आयोजन किया था स्वयमवर का लक्ष था महादेव शिव के विराट धनुष सुनाव की प्रत्यंचा चाहा था बड़े बड़े महारथी धनुष को हिलाधिन उपाए थे हिमपूर्दरेश महावली रोहित कुमार सुनाव की प्रत्यंचा चढ़ाने के निये उठे हैं महा पराक्रमी रोहित कुमार पराजित हुए अब बच्पन में जिस धनुष को मेरी पुत्री सीता खेल खेल में ही उठा लेती थी क्या उसकी प्रत्यंचा चढ़ाना भी किसी खत्री के वश्में नहीं रहा क्या संसार में कोई नहीं जो सुनाव की प्रत्यंचा चढ़ा सके मैं मिधिलानरेश जनक अत्यंत बच्पन में दुख के साथ अपनी पुत्री सीता के स्वैंवर की समात्ती की घोष्णा करता हूं क्योंकि धर्ती पर ऐसा कोई पुरुष नहीं जो सीता के योग्ये हो धर्ती वीर पुर्षों से रिक्त नहीं जब तक दश्रत पुत्र है तब तक तो नहीं तालका का वध किया है मेरे भाईया रामने झालका का वध किया है झालका का वध किया है झालका का वध किया है जलक्षुता देवी सीता का स्वाइंवर लक्ष पूर्ण किया राम सीता विभा के साथ तो जैसे आयोध्या में सौभाग्य की वर्षा ही हो लक्षमर, भारत, शत्रुग्न, तीनों का विभा, सीता की बेहनों, क्रम्षा, पूर्मिला, मांडवी और शुत, कीर्थी से हुआ, आयोध्या में इतनी प्रसन्ता कभी भी नहीं थी, पूरे नगर में उत्सव था, सब कुछ व्यवस्थित था, प्रजा राम को आयोध्या के होने वाले राजा के रूप में देखने लगे, राजा दश्रत भी व्रिद्धरों चले थे, कैकेई, मैं सोचता हूँ, राम को उत्तराधिकारी बनाकर, राज काज से मुक्त दिबालूँ, अती उत्तम विचार है महराज, यही उप्युक्त समय भी है, कि आप अपना उत्तराधिकारी घोशित करें, और, और राम इसके लिए सबसे योग्य है, लेकिन भारत और शत्रुण तो ननिहाल कहे हैं, तो क्या हुआ, राम उनका बड़ा भाई है, फिर राम, राम तो को गुण संपन्न है, मैं आज ही घोशना करता हूँ, सुनो, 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 समस्त्य अध्यावासियों को ये शुब समाचार है, कि महाराज अधीरा, तश्रण दे, युग्राज रामे के राध्या भिशे का तुन्दरिया है, अयुद्ध्या की होने वाली महाराणी को मेरा अभिवादन, क्या वाद है महाराणी, मुझसे कोई भूल हूई? राजपुरुशों का क्या भरोसा? कल कोई और मुझसे सुन्दर मिल गई, तो वो महाराणी बन जाएगी. ऐसा विचार क्यों आया सी थे? मैं इस्त्रियों के ये दुख समस्ता मुझसी थे, मैंने स्वयम अपनी माँ को इस चक्र में भसे हुए देखा है, सौद का डंक हर नारी के लिए विश्ही होता है, तुम नहीं जानती सीता, मैंने बहुत पहले ही ये वरत ले लिया था कि मेरी एक ही पतनी होगी. संसार के कोई भी नारी मेरा ये वरत भांग नहीं कर सकती. मेरी जीवन में एक ही इस्त्री है, और वो हो तो. स्वामी, मैं भी प्रण करती हूँ, कि सुख हो या दुख सदैव आपके साथ ही रहोगी. अब तो अभिबादन स्विकार करो महाराने. परंद तो जीवन इतना ही सरल होता, तो वो जीवन चक्र न कहलाता. सवभाग्य बीच चुका था, और दुर्भाग्य ने आयोध्या के राज भावनों में करवट लेनी आरंभ कर दे. ये आया सब तब, और ये जीदा मैने लक्षी, तु पुने हार गई. हस लीजिए रानी, जी भर के हस लीजिए. बता नहीं आगे भविश्य क्या हो? क्या बोली तु? प्राणों का अभय हो, तो बोलू रानी. कल मेरे राम का राजय भिशेख है. इस अफसर पे तो सबको अभय है. बोल, निर्भय होकर बोल. ये राजय भिशेख ही तो आपका दुर्भाग किलाएगा. क्या बक्वास करती है? मैं तो सदा आपका भला ही चाहते हूं, रानी. यहां आपके और भारत की अतरीक्त मेरा है ही कौन? आपके विरुख्द महल में शडियंत्र चा जा रहा है. शडियंत्र? कैसा शडियंत्र? राम के राजा बनते ही कौशल्या और सुमित्रा आपसे गिन-किन कर बदले लेंगे. वो दोनों महाराज के आपके प्रती प्रेम से जलती है. नहीं, नहीं, मेरा राम ऐसा कभी नहीं होने देगा. आप राम राम भजती रहना, और वो राजा बनते ही अपनी मा के कहने पर आपको और भरत बेटे को राजी से बाहर निकाल प्रेकेगा. महाराज भी तब कुछ नहीं कर पाएंगे. महाराज का जीवन बचाया था आपने, और उन्होंने आप से दो बर्दान मांगने के लिए कहा था. जो आपने उस समय नहीं मांगे, किन्तु अब मांगने की घड़ी है. शीगरुबूल करनों क्या है? एसा ही होगा. मेरे फिरुद्षड यंद्रे? वैसे चौदा वर्ष ही क्यों? मृत्यू क्यों नहीं? नहीं, नहीं, रानी. राम लोकप्रिय है. प्रचा विद्रो कर सकती है. चौदा वर्ष में उसका यौवन बीच चुका होगा. सब उसे भूल भी चुके होंगे. और फिर जंगलों में तो राक्षस भी है. क्या पता? राम का अंत उन्हीं के हाथों हो जाए. राम कैकेई को भवन में चली जाती है. और राजा दशनत को विवश्च कर देती है. के राम को मर्वास हो और भारत राजा बने. पिता के वश्चनों की रक्षा करनी है माओ. मुझे अन्माती दे. मैं देखता हूँ कौन आपके अधिकार चींगता है. मैं भारत का वद कर दूगा. पिता सम्मु खाए तो उनका भी मैं. शान्त रहो लक्षमन. अधर्म और पाप से युक्त राज्य का मैं लो भी नहीं. मेरी यात्रा की व्योस्था करो. ये मेरी याग गया है. मैं भी वन जाओंगी आपके साथ. मैंने हर स्थिदी में आपके साथ रहने की प्रतिग्या की है. कि दूसीत. यदि मेरी प्रतिग्या टूटी, तुम रित्यूका रखोगी. मेरी प्रतिग्या तुरुगा अग्या है. मेरा दुर्वा क्या है? मुझे क्षवा कर दो, मुझे क्षवा कर दो. ऐसा मत कहिए, पिताजी. 14 वर्ष तो पलक्षपकते ही बिच जाएंगे. आप मुझे वन प्रस्थान के नुमती दे. नहीं, नहीं, तुम समझ हो. राम, तुम दल्वार के बल पे, कोसल पे शासन करो, पुत्र. एक शुआकु वंश के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ, पिताजी. राम के जीवन में तो ये संभाव नहीं. चलताओ. राम, मच्चाओ राम, बयुद्या तुम्हारी है. तोड़ दो मेरा वजन. राम, मेरे पत्चाओ, मच्चाओ राम, मच्चाओ राम. ठाम, म मेरे पत्तबा. राम, मेरा राम, दोड़ क्भी राम, शोड़ राम. उसाइसलोमा, मैंमा राम, लग चान्मां, डाम्मा. राम, कष्चाओ राम. राम… बहिया, बहिया, मैं भी चलूँगा आपका साथ, महारग में आपकी सेवा कौन खरेगा बहिया आपके साथ, बहिए Tale प्या है आपका खर्त वे सर्व परिया है, मैं आपकी रहात देखूने है। श्रीराम लक्षमन और देवी सीता का लक्षित चित्रकूट था। माजी केवट में उन्हें गंगा पार करें। ऐसा भक्त के तीनों के पैर्ध होए नौका में चड़ाने से ते। चित्रकूट के मनोरम बातावरा में तीनों अयोध्या का दुख भूल गए। लेकिन दुर्भाग्य अभी भी अयोध्या में ही मन रहा रहा था। महराज दश्रत ने पत्रवयोग में प्रांत त्याग दिये। घटना एक दीव्रगति से घटती गए। पुन्यात्मा भरत में अपनी माता कैकेई के शड्यंत को स्विकार नहीं किया। वो श्री राम को अयोध्या वापस लाने के लिए चित्रकूट पहुंचा। धर्मात्मा राम अपनी बात पे गृण रहे तो भरत भी कम नहीं विक्रा। वो श्री राम की चरण पादुका ही अपने साथ लेगी। अयोध्या का राज जिन्हासन श्री राम के ही चरों के नीचे था। दुष्टों का नाश करते हुए और जनसाधारन को प्रगति का रास्ता दिखाते हुए तीनों दस वर्षों तक दंडक वन में इधर उधर खूंते रहे। अंततह वे महान अगस्त्य मुली से मिले। जिन्होंने दोनों भाईयों को दिव्य अस्त्र दिये। वैश्णव धनश और जिनके बाद कभी समाप्त नहों ऐसे तुणी रहे। अब राम महाशक्तिशाली थे। इसके बाद तीनों का अगला पड़ाव था पंचवणी। वनवास के तेरह वर्ष पूरे हो चते थे। देवी सीता और लक्षमर तो आयोध्या की स्मृति में थे। तिन तो राम को संभवता दैव के क्रूर क्रिडा का आभास था। कौन हो तुम रूपवान मनुश्य। और इस घनी जंगल में क्या कर रहे हो। मैं दशरत पुत्र राम हो देवी। लेकिन तुम। मैं? मैं इस वन की रानी हूँ, शूर्पणा खाओ। आप यहां की रानी हैं? तो आईए, मेरी कुटिया में पधा रही है। नहीं, तुम चलो मेरे साथ। संसार भर के सुख तुम्हारी प्रतीक्षा में है। मैं नहीं जा सकता देवी। मैं वचन बद्ध हूँ, तुम जाओ। मेरे जैसी सुंदरी त्रिलोप में नहीं। मेरा, मेरा प्रणैस विकार करो। मैं तुम्हें यहां का राजा बना दूगी। तुमिस्त्री हो, देवी। मैं तुम्हें हानी नहीं पहुँचाना चाहता। जली जाओ। तु मूर्ख है राम। अब अब तु मेरा दास बनेगा। दो दो सुंदर मानाव। क्या हुआ स्वामी? अच्छा। तो इसी के कारण तुम मेरा तिरसकार कर रहे हो, राम। अब तो मैं पहले इसको मारूँगी। लश्वन। हम बच्चों और इस्त्रियों को नहीं मारते। इसलिए। जा भाग जां। अब तो किसी को अपने रूप का लोब नहीं दे पाएगी। मेरा अक्षास राजरावण की पहन उदुष्ट्यों। तुमकू इसको गोड़ना भश्र मिलेगा। अब भश्र मिलेगा। हम विश्व विजेता है। हम शासक है। हम राक्षस है। हम राक्षस मेथ... महा से नापाती परहस्त? देवोने विद्रोह के है राक्षासराज। उन्होंने राक्षास प्तिदेदिकी हत्या कर्दी है। डाक्ष्ध कर दो देवों को। रावड के विरुद्ध जो सर उठे, कार दालो, आदो, बच्चा होई अस्त्री, एक एक देव को मार डालो, हम राक्षस राज, बैठे रहो विभीछन, मुझे मालूम है, तुम क्या कहना चाहते हो, परम तु राक्षस राज, धर्म? मुझे धर्म का पाठ मत पड़ा, मोर्क, सुना नहीं तुने, बैठा रहे, महामहेम राक्षस राज की जय हो, राज पुत्र शुर्पनखा, उपस्तित होने की यहाग्या चाहती है, शूर्पनखा, वो यहाग्या कर रही है, भेजो से, ना ठत्मत का शूट मखा, बोल क्या हुआ, क्या चाहिए? आज की सभा भंग की जाती है, इतना क्या सुच रहा है, तेरी बहन का पान हुआ है, जा, और नाश कर दो मानोगा, पान है, यहोगा है, यह जो पान हुआ है, यह जो बहन का पान है, मुझे भी ये देवों का छल है तो मैं भी माया से काम दोंगा सीता कितना सुंदर है अम्रेग कितना सुंदर है सची मुझे बहुत सुंदर है सीता तेरे बोली भाग जाएगा देवों का शायंतर तो मैंने मादरा लेकर सीता सीता तो अद्भुत है अनुपं सुंदर है स्वामी पकड़िये ना इसे यहां रहीगा तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा पकड़िये ना इसे इसे मैं अयोध्या ले जाऊंगी कितना अद्भुत है ये लगता है जैसे स्वन का बना है कहीं कोई माया तो नहीं है अहाँ अद्भुत है ने बावी जाईए ना स्वामी मेरे लिए ठीक है सीते लक्षमन मैं इसे पकड़ता हूँ यदि दूर गया तो यहां का ध्यान रखना मामा मारे सुना को लुँ माम लुँ लुँ माम झाल झाल लगता है लगता है वो वो संकट में नहीं हो सकता अवशी कोई बाया है भाविया बंदर चलिए अरे तुम्हारे भाईया संकट में तुम्हें पुकार रहे और तुमको माया सूच रही है जाओ देखो जाकर नहीं भावी भाईया और संकट में असंभाव अरे दिखकार है तुम्हें लक्षमन क्या माता कह कह की भाती तुम्हारा भी माता बेर गया अब क्या तुम्हारे में अयोध्या पर द्रिश्टी है तुम जाना के ले अयोध्या ऐसा नहीं भाविया सीथे मैं मैं जाता हूँ लेकिन आपको सुरक्षट करके भावी अब ये कुटी मंत्रवत है कुछ भी हो जाए आप इस रेखा सिर बाहर मत निकलिएगा क्यों स्वार्ण में के लाग सक्ये भैने भीक्षाम देही कि सुखी रहो पुत्री अकेली हो नहीं रिशिवर मेरे पती और देवर आने ही वाले हैं क्या साध्व को भेक्षा मिलेगी पुत्री अवश्य रिशिवर इधर आईए रिशिवर दान ग्रहन कीजिए मैं त्यागी हूँ पुत्री किसी भवन की चाया भी मेरे लिए वर्चित है तुम यहां आकर भिक्षा दो क्षमा करे महमुनी मैं यह नहीं कर सकती मैं यह रेखा नहीं लांग सकती अप्मान है कोर अप्मान मैं तुम्हारे दान का भूक नहीं यदि दिना है तो इधार आई तो मैं जाता हूँ परस्मृति रहे द्वार पर आए साधू का निरादर इश्वर भी शमा नहीं करता अलाक निरंजन रुके रिशीवर धन्यों पुत्री इश्वर तुम्हे संसार की स्वामेदी बनाए यह कहें रेखू अति सुन्दर तुम तु सच में रूपवदी हो देवी मेरा हाथ छोडवंचक नहीं तो मारा जाएगा प्रोध में और अधिक सुन्दर हो जाते हो प्रिये सीता कौन हो तुम? मेरे नाम कैसे पता? मै हूँ रावन लंका धिपति रावन दशानन रावन उस शूर लगा का भाई जिसकी नाग काटी है तुम लोगोंने उसका प्रतिशोद लिया है मैंने अब तु मेरी रावन बने की महा भागे रावन, लट मैन, रक्षे करो दुखी मत हो प्राण प्रिये मैं तुझे सम्मान से रखूँगा तु मेरी पत्रानी बने की जार! सावधान रावन, तुने मेरा हरण नहीं किया अपने काल को बलाया है तेरा सर्वनाश होगा जलाओ! दुष्ट रावन, देव सीता का हरण कर दक्षन दिशा की ओर उड़ गया परंतु आकाश बार्ग में भी उसके सामने एक बहान रुकावट थी गृद राज जटाइए ए राज! कहाँ? लक्षमर पंचवड़ी इधर आशंके तो राम और लक्षमर पंचवड़ी पहुंचे तो वहाँ देवी सीता नहीं थी गाबराकर दोनों उन्हें ढोंगते हैं परंतु अब वह कहां मिलने वाली थी भावी सीता तुझे कोई बचाने नहीं आएगा सीता तू अब मेरी है अब लाका हरण करने में कहां की वीर्चा एरा सामना गर कौन है मून्ग तावर के लास्ते में आता है मिद्यू का भाई नहीं है तुझे मैं किद्धों का राजा जजाईू हूँ छोड़ दे इसे दुष्ट यारा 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 यार यारा यार मैं तुझे कहां हो तम किसी ने देखी है मेरी सीता इधर देव सीता अपने कुछ आभूशन रिश्य मोख परवत की चोटी पर घिरा देते हैं जो वानर राज सुख्रीव को मिलते हैं उधर दोनों भाई माग में कमभी रूप से घायल चटाई उसे मिलते हैं दक्षर की ओर चलते चलते श्री राम और लक्ष्मा से कबंध नाम का एक राक्षस तकराता है जो के वास्तम में एक शापित देव पुरुष्णा कबंध द्वारा बताई राह पर चलते हुए वे मतंग रिश्री के आश्रम में पहुँचते हैं जहां शबरी उनकी पदिक्षा कर रही थी और बहुत नारी थी वो फेलनी स्वयम चक कर मीठे बेर उसने दोनों भाईयों को खेलाए इसके बाद दोनों किशकिंधा पहुचें वानरों की नगरी किशकिंधा हमसे है खुष्णा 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 हमसे है हस्ती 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 जंगल के राजा हम है यहाँ मस्ती है खुष्णा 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 हम जो चलते हैं चलता है सारा जहाँ हम जो रुखते हैं रुखता है आसमा किश्किन था अपना जीवन से हमको प्यारा इसका हर बार सारे जक्से है न्यारा हाँ जो रे मोदर बंदू जंगों तुछ को पुकारे हाँ जो रे मोदर बंदू ये बंदुछ को पुकारे इले दूस को जीवन अपना समारे मिल जवाई अपस में सम सर्कम्य ही सुनारे कबंद नहीं हमें सुग्रीव के बारे में बताया था वित्रहनुमाई इसके पर शागत तुम जानते ही हो अब हम लोग मित्र हैं किन्तो बाली से तरस्त सुग्रीव हमारी कितनी सहता कर सकते हैं आर्या यदि बाली से मुक्ती मिलती है तो सुग्रीव कुछ भी करने को तयार हो जाएगे और यदि श्री राम की सहता मिलेगी तो सुग्रीव निच्च दी विजय होंगे बाली ने अन्याय किया है कोई छोटे भाई के साथ ऐसा नहीं करता किन्तु मेत्र तुम सुग्रीव के साथ क्यों हो सुग्रीव प्रजा हित सोचते है और बाली निरंकुष है वानर जाती का हित सुग्रीव का शासनी है कल का दिन महत्वपूर्ण कल सुग्रीव बाली को युद्ध के लिए ललकारेंगे चलो बहिया प्रतिक्षा कर रहे होंगे बाली महाबलशाली है श्री राम वो विशाल पर रवध्खंडों को खूंसे से चूर चूर कर सकता है वरे वरे पेड उखार देता है आप कैसे मारेंगे उसे आप भाईया के ख्रमता पे संदेह कर रहे हैं नहीं नहीं मैं तो बस पूछ रहा था बाली को लोगाओता हूँ अब ही जागाद बाली को लोगाओता हूँ को ले भाली को लोगाओता है आद तह सेतो मेरे सम्नेया! तुष्पाहनिकल! यहां से बंदू, बहुत दुख रहा है, यदि बाली को नहीं मारना था, तो ये योजना क्यों बनाई, मेरे वद के लिए, कैसे मित्र है आप स्रिडान? मेरी कठनाई भी तो समझो कपिराज, यदि बाली के भर्म में बान आपको लज जाता है, तो अनर्थ हो दाता है, हाँ महाराज, दूर से आप दोनों के भीष्ण युद में कौन बाली है और कौन आप, ये भेद करना असंभव ही था, एक काम कीजे कपिराज, आप दोबारा जाएए, इस बार योजना दूसरी है, महीं, महादा, आपकी योजना मेरे कितने काम की है, ये मैं भली भात ही जान गया हूँ इस बार चूक नहीं होगी कपिराज, देखें, इस बार आप ये धारन किये होगें ऑलने अहीं होगे, हो भाले, बाले लाँ आपाой!!! तो इस भर्काल ऌत सगी होगे! कि अ गल कि अ कि अ कि अ आधिने one historically been some green उसी फdeог मिंस हुआ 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 आधिने पुआ है वदो м Rule वल Stream 21 कर दोसमें हुँ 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 कर दो आनर रास उद्रीव की जयो बानी पुत्रा अंगर की जयो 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 BANDवोओ Jeevant एक बार मिलता है हमें सी Jeevan में सिथ और न होता है कि हम उसके योग्य है वानी मेरा भाई था कें तु धानमार कर्टप में से उपर कुछ भी नहीं भे वानर राज सुग्री हूँ क्या वानर वंश मेले साथ है अवाश्या अवाश्या तो बाली मारा गया एक और विशेश भात महा महिम एक बड़ी वानर सेना इन दिनों किश्किन्धा में कत्र है क्या बड़ी दात सुग्रीव राजा बना है तो शक्ती प्रदर्शन कर रहा होगा यूत्पति सुशेंग आप अपने दल के साथ पूरवदिशा में जाए तार आप बश्शिन में जाए केसनी आप उत्तर में जाएंगे मैं आपको एक महीने का समय देता हूँ महीने भर के भीतर आपको लॉट कर आना है ये निश्चित करके कि देवी सीता उस दिशा में है या नहीं अर्मान, अंगद, जामवन्त और नल्ने आप मेरे सर्वस्रेष्ट पीर है दक्षन दिशा में देवी के मिलने की सरवाधिक संभावना है अता अंगद के निटित्व में आपका दल दक्षन क्याएगा स्मिति रखे एक महीना हम विश्वास दिलाते हैं महाराज यदि असफल हुए तो जीवित नहीं लोटेंगे किन्तु यदि देवी मिली तो हमें पहचानेंगी कैसे यदि सीता मिले तो यह उठी दिखाने वे आपको मित्र ही समझेंगे कि खालो पुत्री अन्न त्यादने से कुछ नहीं होगा कैसे खालो माता क्या बदा मेरे राम भी भूगे हूं भाया तीन महीने हो गए दक्षण वाला दल अभी तक नहीं लोटा अभी मैंने आशा नहीं छोड़ी है लक्षमा देर होने का अर्थ है कि उन्नों का सहसरी जीता है मैं मैं अब रिद्ध हो चला हूँ क्या है महानुभा आप गिद है अवशी गिद्रा जटायू को जानते होंगे हां जटायू वो तो मेरा चोटा भाई है तुम कैसे जानते हुशे मेरे भाई जटायू जिस रावन ने तुम्हारी हत्या की उसका नाश होगा नाश होगा उसका सुनो बंधुओं मैंने देखा था रावन को किसी नारी का हरन करके लंका की ओर जा रहा था अवश ही वो देवी सीता होंगी लंका हाँ लंका वही है उसकी राजधानी इस समुद्र के बीच में है वो दुर्गंध्वीप परंतु वहां तक पहुंशने का मार्ग देव संपाती यहां से दूर महेंद्र परवत के तड़ से लंका की दूरी मात्र सौयोजन रह जाती है वहां समुद्र उत्रा भी है क्योंकि मैनात परवत शंक्ला है उसके अंदर वहां से तुम लोग लंका पहुंश सकते हो धर्म्यबाद के धिराज हम उगित हुए यहां से लंका आप शौ योजन दूर है मैं सांठ योजन तक तो बीना थके जा सकता हूं बुढ़ा हूं फिर भी असी योजन तो जा ही सकता हूं मैं सौ योजन तक तो जा सकता हूं लेकिन लॉटने में गड़बढ हो सकती है तो फिर क्या करें? मैं ही जाता हूँ रुकिये युवराज, आप दल के नेता हैं मैं जानता हूँ कौन जाएगा लेकिन उसे जगाना होगा बानर रत्न हनुमाद मौन क्यों बैठे हो? अवश्य ही शक्ती तौल रहे होगे अपनी उठो महावी, उठो संसार को दिखा दो कि तुम कितने समर्थ हो महाबली, श्री राम का विश्वास तुम्हारे ही कंधों पर टिका है साथियो, चिंता न करो मैं श्री राम का काम अश्य पूरा करूंगा अवश्य ही श्री बाह पूरा करूंगा यह सोर्चा का प्रदिक बंधिक शेत्र है कौन है रे तू दुस्ताफी तुझे मेरे मुख में आ रहा होगा दुस्ताफी यह यह शेयर है यह है यह नगमाथा बहें आपके मुण नहां जोगाओ आपका मंतल ठुक्रावबा, आप मुच्छे जाने दे। जाओ, मेरा आशिर्वाद है तुम्ही। अजर अयां, जाओ, तुम्हाराँ एचार्ण castle छë priority एचार्ण घ्चstellen एचे घचे खुड़ है वो, तो ये है रावन की सोने की लंका, अनंद आगा वो, खो तो ये हैं अनंद दिए बाद बात की लंका, फिरूब की लिए लाओा वो, तो ये हैं रहाँा है रहाँ कि लिए की वे लाद है रहाँ अनंद आगा भाद की लो तो येम्जराओान वूबड़ा है। खुल्यों कि अप्राज़। वाँ भाईया अर्मान की ये करा तो अब तर छिपी ही थी अरे मैं तो इसे बच्पन से देख रहा हूँ इतना चंचल कि सूर को फल समझ कर खाने उड़ा था इसकी उत्ष शंखलताओं से तंग आकर ही तो इसको श्राप मिला था कि जब तक कोई इसे प्रेरित नहीं करेगा ये अपनी शक्तियों को भूला रहेगा सो आज मैंने प्रेरित कर दिया कहा होंगी देवी सिता कहा होंगी कहा होंगी ये क्या तू मान दी क्यों नहीं मेरा प्रस्ता हो अधय मंचरी उस कंगले राम के पीछे जीवन क्यूं निष्ट कर रही हो प्राहण वालबे मैं तुझे सुक से रखूंगा मांजा सिरोचनी मांजा अरे तुष्ट कितनी बार तुझे ना बोलूँ जा अपने दिन गिन मेरे राम बस आते ही होंगे दिन तो अब तो किन मैंने तुझे एक वर्ष का समय दिया था और अब बस तो मां ही बचे हैं यदि तु नहीं मानी तो मेरी रसोई तेरी प्रतिक्षान है राम, मेरे राम, कहा हूं मेरी सोमें किया जीवन से हार मान लू बट्स प्रादा राम, मेरे राम, मेरे राम प्रणाम देवी सिता यह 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 तो मेरे स्वामी के उंगुटिय है हां मता स्वामी श्री राम ने मुझे दी है मैं हूं का नुचर वानर हनुमान कैसे है स्वामी राम तेवर लक्षमन कैसे हैं मेरे बिना क्या हाल हुआ होगा उनका कौन उनके भोजनादी का ध्यान रखता होगा देवी अब आपका समाचार सुनकर निच्चे ही अच्छे हो जाएंगे कभी वर स्वामी की सूचना देकर आज मेरा हृदय प्रसन्न कर दिया तुमने श्री राम और लक्षमन के बाद तुम ही अब मुझे सरवाधिक प्रियर होगे स्वामी से कहना शीक्रत आ गए रावन मुझे दो महिने बाद मार देगा यदि ऐसा है माता तो मैं आपको अपनी पीट पर बेठा कर यहां से ले चलता हूँ तुम जाओ और शीक्रत स्वामी को देग रहा है आप मेरे साथ चलिये ना माता मैं आपके पुत्र जैसा ही तो हूँ नहीं पुत्र मेरे सम्मान के लिए शीराम को स्वयम ही आना होगा खिंतु? और इस दुष्ट रावन को भी तो पाठ पड़ाना है स्वामी को देना वो समझ जाएंगे ठीक है माता माता मने कल से कुछ नहीं काया यदि आपकी आग्या हो तो दोचर भल खालू खालो राच्छा स्राज एक वानल उत्पार्थ मचा रहा है उसने अशोग बाटी का ध्वस्त कर दी है जाओ उस दुष्ट को जीवत लाना मेरे सामने कौन है रे तू यू वाया लंका में मैं किश्किंधा के राजा सुग्रीव का सचिव हनुमान आपके पास दश्रत पोत्र श्री राम का संधेश लाया आपने उनकी पत्नी सीता को बलपूर्वाख लंका में बंदी बनाका रखा हुआ है मेरा निवेदन है कि आप सीता माता को सास्समान बटा दे अन्य था आपको युद्ध के अनर्थकारी पर इनाम भुकत में होने तेरा ये सास्स लावण को दमकाता है लंका धीपदी लावण को दमकाता है प्रास बात कर दो इस तुछवान का महराज, दूद अवध्य होता है इसके अपराधों का आप कोई अन्य दिम्द दे सकते हैं परंदू, प्रांडदंड, आचार विरुत्ध होगा वानर को उसकी पूँच सरवादिक प्रेय होती है इस दुष्ट की पूच में आग लगाकर इसे नगर में खमाओ कौतुक रहेगा कर दोच में पूचा कर दोचा छोचा कर दोचा वह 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 वान इन पूच्ट वह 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 त. राव रह रह आटीजिजिजिजिग माई दित्यक्ट हम् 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 हम parle हम् हम हम अ लुब लुब क्या हुआ, मंत्री वार? मिल गई सीतामाता. जलादी लंका. चोड़ा मड़ी? लक्षो, सीता की चुड़ा मणी? कैसी है मेरी सीता? देवी सीता सक कुशल है. और राद दिन आपके आने की राद देखती है. महाराज, तरिक भी विलम ना करे. अन्यता, दो महाबाद, रावन सीतामाता को मार देगा. लेज़ आओ! लेज़ आओ! मित्रो, मैं प्रसन्न हूं कि आप लोग मेरे लिए एकत्रत हुए. लेकिन मेरी सहायता करने में आपके मार्ग में अनेक कठनाईया आ सकती है. मैं तो स्वाहिमान के लिए लड़ रहा हूं, मगर आप बाद नहीं है. देवी सीता की खोज में आपका सामना महाबलशाली रावण और उसकी सेना से हो. जिसको युद्ध में नहीं जाना हो, वो स्वातंत्र है. लेकिन मैं दश्रत्पुत्र रगवन्शी राम आपको विश्वास दिनाता हूं कि विजय हमारी होगी. अत्याचारी राक्षसों को हम पृत्वी से विटा देके. देशी राम! देशी राम! देशी राम! अब कोई शक्ती मेरे रास्ते में नहीं आ सकती. स्वयम समुत्र मुझे माग देगा. हे समुत्र! अपने विशालता पे अभिवार है तुझे! तु मुझे रास्ता नहीं देगा! मैं तुझे रामाज जूर करता हूगा! मैं तुझे सुखात हूगा! शीर! तुझे सुखात है, तुझे रास्ता मुझे मेन करता हूगा! शीर! बिवीजन अपने भाई को छोड़ कर शत्रू का पक्ष लेता है जुश्टू मैं लंका धिपती रावन तुझे लंका से निर्वासित करता हूँ भाग जा कुल द्रोही नहीं तो अभी मारा जाएगा रामा दल की सांस हजब तक जीती अपना नारा हम से लड़कर कौन पचाओ है साजर तक है भारा अपना राम रिखाया हो फिलके पढ़के भाईया हो अरे भाई रामा दल की जाईया हो जन्जगा के ख़ईया हो रास्त! सारे सेना पतियों की आपत बैठक बिलाओ अभी जहां जहां सेना है वहां से ततकाल वापस बिला लो राक्षसों की परिष्शा है हे ईश्वर, मेरे स्वामी की सहायता करना रावण की सेना में सबसे शक्तिशाली है मेड मांत गुंबकरन तो सोया हुआ है लेकिन उसका भी कोई तोड़ नहीं है उसका दूसरा पुत्र प्रहस्त महाजिनापती है मड़ी भद्र युद्ध से प्रसिद्ध हुआ है वो रावण के पास एक से बढ़कर एक महारत ही है श्रीराम उसके पास धर्म की शक्ति नहीं है विविशा उसका दंभ और अनचार ही उसका नाश करेगा मैं आपके पास प्रभु श्री राम का संदेश लाया हूँ कि अभी भी समय है माता सीता को वापस कर दो तेरा पिता मेरा मित्र थांगत मेरे साथ आजा तो किश्कंधा का राजा बन सकता है मुझे अपने परिजन आपसे अधिक प्यारे है राक्षस राज समय नश्ट ना करे सीता माता को लोटा दे तुझा और बोल अपने राम से कि वो रावड के सामने अभी बच्चा है जंगल के कुछ पशू इकठे करके वो मुझसे युद्ध करने चला है अपनी शक्ति पे इतना घमंड है रावड यदि इस सभा का कोई भी वी मेरा पैर उठा कर दिखाए तो जानू अपनी प्राव यदिर्भी घुद्धिर्भी में रावशू अथर भी यदिर्वें प्रेवें तो यदिर्वें लिय के स्वपने रावश। मेरे पैर क्या पकड़ता है रामन जाके श्री राम के चरण पकड़ तुझे जीवन दान वही देंगे जै श्री राम जै श्री राम श्री राम दंभी रामन युद्धी चाहता है जंगल के पश्मों को इकठा कर रावड को चुनोती दे रहा है हम उसको बहुत सबग सिखाएंगे कि भविश्य में कोई भी कोई भी लंका की योगरां को दाकर देखने से भीटरे हम दाकर के भीज्य में कोई लावड़ाई युर्ण विर्णव फिर्ण विर्णव कर दिना! कर दिना! कर दिना! कर दिना! ओदेड़र! कर दो! इको! तदец्थाओन पुलाओन कर दो! कर दो! कर दो! कर दो, बना, कर दो के दो फ्योंग सब्सालो लीा जटा है । च texts कैना, कि अ ज झालiken है भ्योंना तक झाल श्री राम ये प्रहस्ति की सेना है रावण की सेना का इतिहाई भाग इसे पराजिक किया तो रावण की शक्ती बहुत कर दो जाए और कहुचचचचक की पुचचचक की बाहँ मुचचक की वुल की इसेना है खूआилоً ह्के की की ट सी झाल कि और dissनु कि तर फ FOR दिप की मिजन टे उडने टो मैं अ कि अ कि ब Void कि ब लुब खिच कर दे लग हो कि कि झाल Saya सकत्या कि इन हुआ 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 कि स्वामी यह राम पड़ा ही शक्तिशाली उस पर यह वानर आप सीता को लोटा दीजी ना कि अग्या कि अग्या यह वैभाव यह संपन्नता यह जो सोने की लंका देख रही हो ना रानी यह सब मेरा है स्वयम के बाहुबल से अर्जित किया है मैंने सीता सीता अब मेरा आत्मसंवान है और रामर अपना आत्मसंवान किसी को नहीं दे सकता समझी मन दो दें किसी को भी नहीं क्या हुआ मित्र कोई विशेश सूचना मेरे गुप्तचरों ने सूचना दिये कि कल युद्ध में रामन की योजना कुम्भ कर्ण को भेजने की है क्या हुआ मुझे रक्चाहिए राम का और रहा है ओर्म! आटो! अग? आटो! अँछ अँछ नहीं, नहीं, ये नहीं हो सकता, मेरे होते हुए तुम मृत्य क्यो और नहीं जा सकते हैं, लक्ष्मन, स्वित्रा माह को क्या मूँ दिखाऊंगा, बहुत हलका स्पंदन है, परन्तु अभी भी आशा है, हिमाले परवत में इक बूटी पाय जाती है, आरिय, मृत्य संजीव न मैं जाता हू, ए छीराच के शीराच, के शीराच, के शीराच, के शीराच सुशयन माहराच, मैं बला भूटी क्या वहिचान, ये रहाद रोना चल का Tobya धन्यो हो हनुमान, धन्यो फिर जाता हूँ, इस बार पहले हनुमान को ही मारूँगा रुको पुत्र, ये शत्रू प्रबल है, हमें कोई और युपती सोचनी होगे इसके लिए तुम लोग युद्ध करा है होना? येलो सिताओ ये ये असंभव है, ये अवश्य ही रावन की माया होगी, मैं अभी पता लगाता हूँ मैंने तुम्हे एक वर्ष का समय दिया था अब केवल चार दिन शेश है, यही इसमरण कराने आया था अरे हाँ, ये लो, ये लो, तुम्हारा राव अब चार दिन पाधे आओंगा, सिते सूचना ही थोड़ी असपर्ष्ट है, बंदू रिजटा से मेरा गुप्तिचर भी नहीं मिल पाया है अर्था भावी जीवित हो सकती है हाँ, एक बात आओ, मेगनात तांत्रिक निकुम्हला यग्य करने गया है निकुम्हला, यदि ये यग्य पूरा हुआ, तो उसे ऐसा रत मिलेगा जिस पे चड़कर युद्ध करने वाला वेक्ति है अविजित और अमर रहता है वे जानता हूँ, कहा कर रहा है ये किमेगनात्रिक अबनात्रिक मादा, मैं प्राज द्यागना चाहते हूँ पुत्री, तुम्हारे पती अजेय है राक्षस राजने अवश्य ही कोई माया रच्छी होगी मैं पता लगाती हूँ विभीशन के कुप्टचर को चानती हूँ मैं विभीशन के विभीशन के विभीशन के सब्साइब मादा हुए महराज, राम को पता चल गया है कि सीता जीवित है विभीशन ने भेर खोल दिया है रावन, इस तरहा धैर छोड़ना तेरा स्वभाव नहीं तुने नो ग्रहों पर विजय पाई है रावन तु स्वेंग इस समर्थशाली है तु मा बल्षाली है तु तलोक विजयता है रावन, रावन, रावन छी पाना देएosphat, रावन, रावन रावन, रावन, रावन रावन प्रिस्टेट मूर कवान रो मैं तुम्हें मचण की तरह मसल दूँगा विलोन वीक वैल्डरी, विलान आवान मुदधी, तखंद राच्च नल्लाज पंद खावगी, के सोर जंद में जले, लगिल्च दिंच नम्माद। मैं पेल कि अंदन लेता के सोर जारी, वड़िफ सेा, का वेता के लाल साव नके में। जलेल्स नम्माद। भाल्माद। फुछ सुज दिरें पुछ सनु weet कि अारेखम पजय पारेखम मुझे कोई नहीं मार सक्दा इससे ब्रह्मा का वर्दान भिला है शुरी डाम मैं अमर हूँ इसकी नाभी में अमरिथ है राम, तेरी मिद्यूं मेरे हाथों से लिखी है आरा हादा, शुरी दो हमार गाया अर्षार जुग झाल वाह आजवाश्ट, आजवाश्ट आजवाश्ट आजवाश्ट, आजवाश्ट अजज इना गता हूँ हिर रख हुआ नहीना कि नहीं सुषे हुआ कि कि किन से लसे उसे हुआ कि अब आगा कर दो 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 कर तुष्ट्रावन मारा गया, सब भाग रहे, तुष्टा भी, मेरे राम विजयी हुए, स्वामी आ रहे होंगे मुझे लेने, कैसे सामना करूंगी उनका, एक फर्ष हो गया उनसे बिछड़े, मैं क्या नहीं बहूं, जो मुझे इतनी लच जा रही है, सीथे, आखे खोलो सीथे, मैं हा गया, तुम्हारा राम, कहीं ये सौपन तो नहीं, नहीं नहीं, आख खोलूंगी, तो टूट जाएगा, ये स्वापन नहीं है सीथा, हम वजय हुए है, मुझे ख्रमां कर दीजे भावी, मैं आपके लक्षा न कर सका, ऐसा मत बोलो लक्षमर, यही नियती थी, तुम्हारा कोई दोश नहीं, चलो अब घर चलते हैं, चौदा वर्ष बीद गए, आयोध्या में सब प्रतीक्षा कर रहे होंगे, मुझे दीदा की? जैंक जैंक क मुझे तुम्हारा की? जैंक दीबे? चक्रवर्दी राजा बनो पुत्र करें of ए रुत्र िस मैईेडनी राजा झाल झाल जिनके मन में सीता राम उनके घर में चारों था जिनके मन में सीता राम उनके घर में चारों था झाल राम उनके घर में चारों विनके घर में चारों डाराँ जिनके में सीता राम चारों सियाराम एक सिध मंद्र है महाशक्ति की धारा जम मारन से छूट गया वो जिसने राम पुकारा सियाराम एक सिध मंद्र है महाशक्ति की धारा जम मारन से छूट गया वो जिसने राम पुकारा बनेगे सारे विखडे का जम के मन में सी तारा जम माराम एक से छूट एक सिर्णल पुकारा जम माराम एक सिर्णल पुकारा प्रावाना में रामे हुए हैं सूरज चंदाता हैं रामगत को ही मिलते हैं सुख दुनिया के सारे राम नाम में रामे हुए हैं सुरज चंदातारे हैं रामगत को ही मिलते हैं सुख दुनिया के सारे हैं इसमें लगता नहीं छलाम जिनके मन में सीता राम बुलो राम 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 सीया राम राम सीया राम दोलो राम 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 मुझा राम राम प्राम ग्रेबात जीव जन्तों भी सहज भाव शह पाते मर्वानर दूना ही निलकर राम कता है गाते गाय हो जै हो जै श्री राम लाम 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 झाल झाल